हेलो दोस्तों, welcome to maths Masala. तो दोस्तों आज हम लोग संख्या पद्धति यानी कि number system से संबंधित 10 क्वेश्चन करने वाले हैं। दोस्तों ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो दोस्तों आप बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और देखते हैं आप खुद कितना क्वेश्चन खुद सही कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंकों में लिखें। तो दोस्तों इसको हमको अंकों में लिखना है। क्वेश्चन है पंद्रह हजार चार सौ सत्तर। दोस्तों पंद्रह हजार चार सौ सत्तर को हमको लिखना है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा सही होगा। तो दोस्तों क्योंकि यहाँ पे लिखा है पंद्रह हजार चार सौ सत्तर यानी कि पंद्रह हजार चार सौ सत्तर, इसमें से कौन सा सही होगा दोस्तों आप जल्दी बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे जो सी ऑप्शन है वो सही होगा, क्योंकि पंद्रह हजार ये पंद्रह हजार हो गया और चार सौ सत्तर ये चार सौ सत्तर हो गया। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय प्रणाली में इतनी संख्या को लिखें। चार ऑप्शन दिया गया है। दोस्तों पहला ऑप्शन है पिचानवे हजार आठ सौ छिहत्तर, दूसरा है नौ हजार आठ सौ छिहत्तर, तीसरा है पंचानवे लाख आठ सौ छिहत्तर और अंत है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो चलिए दोस्तों इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार, यानी कि ये हजार और दस हजार का अंक है। तो ये तो आपका हो जाएगा पंचानवे हजार, पिचानवे हजार। तो दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे पचानवे हजार किसमें किसमें है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी में पचानवे हजार है, यानी कि आपका बी तो बिल्कुल नहीं होगा और सी भी नहीं होगा। अभी सी को आप कट, कट नहीं कर सकते, आप पहले देख लीजिए। उसके बाद है आठ सौ छिहत्तर, आठ सौ छिहत्तर किसमें है दोस्तों? तो आठ सौ छिहत्तर ये पहला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बाकी हमें देखना नहीं है। चलिए देख भी लेंगे। तो आठ सौ छिहत्तर यहाँ भी है, लेकिन यहाँ पे पचानवे लाख लिखा हुआ था दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, ये भी नहीं होगा आपका, पचानवे हजार है तो पचानवे हजार का केवल एक ही ऑप्शन है, तो आपका ये ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, संख्या नब्बे हजार आठ सौ इकहत्तर में स्थानीय मान किसका अधिक है? तो दोस्तों यहाँ पे इन सभी में से किसका स्थानीय मान अधिक है, ऑप्शन में ये चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले जो संख्या हम ये देख लेते हैं कि जो संख्या जितनी मतलब दूरी पे होगी, या यूँ कह लें कि जो जितनी बाएं तरफ होगी उसका स्थानीय मान उतना ही बड़ा होगा। दोस्तों एक ये इकाई है, इसका स्थानीय मान एक ही होगा। करके देख लेते हैं दोस्तों, नब्बे आठ सौ इकहत्तर, यदि इसका स्थानीय मान निकालेंगे, एक का स्थानीय मान केवल एक ही आएगा। सात का स्थानीय मान निकालेंगे दोस्तों तो ये सत्तर हो जाएगा, क्योंकि सात लिखकर एक अंक है उसके बाद तो सत्तर हो जाएगा। आठ का यदि स्थानीय मान निकालें दोस्तों तो ये आठ लिख के उसके बाद दो अंक है तो यहाँ पे दो शून्य लगा देंगे। दोस्तों यदि हम लोग नौ का निकालते हैं स्थानीय मान तो यहाँ पे नौ लिखेंगे और नौ के बाद एक दो तीन चार अंक है तो यहाँ पे हम लोग चार जीरो लगा देंगे, एक दो तीन चार। तो दोस्तों यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि जो बायां अंक नौ है यानी कि नौ का स्थानीय मान सबसे अधिक रहेगा। दोस्तों यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है, चार अंकों की बड़ी से बड़ी तथा छोटी से छोटी संख्याओं का योग क्या होगा। तो दोस्तों चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पहले निकालेंगे। तो चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या यहाँ पे होगा चार बार नौ या नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तथा चार अंक की छोटी से छोटी संख्या। तो दोस्तों छोटी से छोटी संख्या के लिए जो पहला है वहाँ पे एक लिखेंगे, उसके बाद फिर जीरो जीरो लगा देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे कहता है हमसे संख्याओं का योग क्या होगा, मतलब इन दोनों को जोड़ना है, तो यहाँ पे आप जोड़ दें, यहाँ पे आपको मिलेगा नौ, यहाँ भी मिलेगा नौ, यहाँ भी मिलेगा नौ, यहाँ हो जाएगा नौ और एक दस। तो दे, तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है, जीरो तीन सात आठ से बनने वाली चार अंकों की सब की बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर क्या होगा। दोस्तों ये जो चार संख्या दी गई है, हमें इन चारों संख्याओं का सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या सबसे पहले निकालेंगे। तो सब चलिए सबसे बड़ी संख्या बनाते हैं। तो दोस्तों जब कभी भी हम लोग सबसे बड़ी संख्या बनाएंगे तो दाहिने साइड, यानी कि दाहिने साइड नहीं बाएं साइड में सबसे बड़ी संख्या को लिखेंगे। बाएं साइड आप दोस्त दोस्तों जानते ही हैं, जैसे ये है तो ये आपका बायां साइड होगा। तो सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे, यहाँ पे आप लिख देंगे आठ, फिर लिखेंगे उससे छोटी सात, फिर उससे छोटी तीन, फिर उससे छोटी शून्य। अब दोस्तों अब आपको इसको सबसे छोटी संख्या बनाना है चार अंकों की। तो दोस्तों चार अंकों की सबसे छोटी संख्या के लिए आगे हम लोग सबसे छोटी संख्या को लिख देंगे, लेकिन दोस्तों ये ख्याल रहे कि वो चार संख्या की होनी चाहिए। यदि आप जीरो तीन सात और आठ लिख देते हैं दोस्तों तो यहाँ पे तीन संख्या ही रह गया, इसको आप जीरो हजार तीन सौ अठहत्तर कभी नहीं पढ़ोगे। आप क्या पढ़ोगे? तीन सौ अठहत्तर। तो दोस्तों ये ऐसा नहीं होगा, आपको ये जो संख्या है इसको इंटरचेंज करना होगा। क्या करेंगे? तीन को आगे लिखेंगे ऐसे और उसके बाद पीछे लगा देंगे जीरो। और दोस्तों ये जो अठहत्तर लास्ट में लिखा है ये वैसे का वैसा ही आपका यहाँ पे लिखा रह जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे कहता है संख्याओं का अंतर, यानी कि आपको घटाना है। दोस्तों आप इसको घटा लें, घटा लें इसको, तो घटाने पे क्या होगा, दस में से आठ जाएगा, यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ दोस्तों बचेगा दो और एक फिर यहाँ से उधार लेंगे बारह हो जाएगा, सात पाँच बारह होता है दोस्तों, यहाँ बचा है छः, तो छः का छः हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से उधार हमने नहीं लिया था तो यहाँ पे आपका आ जाएगा पाँच, पाँच हज़ार छः सौ बावन। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। दोस्तों छठा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संख्या प्राकृतिक संख्या यानी कि नेचुरल नंबर नहीं है। तो दोस्तों हमें पता है कि जो नेचुरल नंबर होता है, नेचुरल नंबर दोस्तों ये शुरू होता है एक से, एक दो तीन ऐसे करते करते ये अनंत तक जाता है या असंख्य तक जाता है। दोस्तों यहाँ जो शून्य है ये आपका नेचुरल नंबर नहीं होगा, बल्कि ये आपका होगा पूर्ण संख्या यानी कि होल नंबर। क्वेश्चन सेवन है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। तो दोस्तों यहाँ यानी कि प्राइम नंबर हमें पता करना है। तो दोस्तों सबसे छोटी प्राइम नंबर यहाँ पे कौन सी होगी ये आपको पता करना है। दोस्तों यहाँ जो एक होता है ये आपका प्राइम नंबर नहीं होता, जो सबसे छोटी प्राइम नंबर होगी वो आपका होगा ये दो, ऑप्शन नंबर सी यानी कि दो जो है वो सबसे छोटी अभाज्य संख्या या प्राइम नंबर होती है। क्वेश्चन नंबर एट है, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या है। हमें पता करना है सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या। तो देखिए अभा सम संख्या वो संख्या होती है जो दो से कटे, जैसे कि जीरो, दो, चार, छः, आठ से ये सब इसके अंत में आए या ये सब संख्याएं जो है वो सम संख्याएं होती हैं। अभाज्य संख्या कहता है यानी कि अभाज्य संख्या हो। तो दोस्तों इन सभी में से अभाज्य सबसे छोटी संख्या जो है वो दो होगा, जीरो कभी नहीं होता दोस्तों, दो होगा, यानी कि इसका भी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्वेश्चन नाइन है, एक से पचास तक की संख्याओं का योग क्या होगा।
चार ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों हमें एक से पचास तक की संख्याओं को जोड़ना है और जोड़कर इन सभी में से किसी एक को सही करना है। दो, दोस्तों यदि हम इसको इस तरीके से जोड़ने लगें, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार plus dash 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 plus पचास, दोस्तों तो इसको जोड़ने में बहुत समय लग जाएगा और हो सकता है लास्ट में जो आंसर आए हमारा वो गलत भी ठहर जाए। तो हम लोग इसको जोड़ेंगे नहीं, जबकि इसका शॉर्टकट हम लोग लगाएंगे। दोस्तों यहाँ पे क्या कहता है, एक से पचास तक की संख्याओं का योग, यानी कि पचास तक हमको संख्याओं को जोड़ना है। दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पचास, क्योंकि पचास तक की संख्याओं को जोड़ना है। फिर इसमें एक संख्या को जोड़कर इस संख्या से गुणा कर देंगे, मतलब पचास को इक्यावन के साथ गुणा करेंगे। पचास में एक जोड़ दिया, इक्यावन हो गया, और पचास और इक्यावन का गुणा कर देंगे। अब दोस्तों इसको हम लोग दो से भाग दे देंगे। तो दोस्तों भाग देने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दो से पचास को भाग देंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा पच्चीस। अब दोस्तों पच्चीस को इक्यावन से आप जब गुणा करेंगे तो आपको मिलेगा पच्चीस एकम पच्चीस का पाँच, और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और दो एक सौ सत्ताईस, यानी कि बारह सौ पचहत्तर। ये आपका ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। दोस्तों आप ये ट्रिक है, ये आप इसको सीख लेना। जो संख्या दी गई होती है जितना जोड़ने का वो लिखते हैं, फिर उसमें से एक संख्या और जोड़ कर लिख लेते हैं और इन दोनों संख्याओं का गुणा करके दो से भाग दे देते हैं। बाकी आगे आप खुद कर सकते हो। तो दोस्तों दसवां क्वेश्चन है माइनस नौ सौ अठहत्तर का उत्तरवर्ती। चार ऑप्शन दिया गया है, हम इसका उत्तरवर्ती निकालना है दोस्तों। तो दोस्तों उत्तरवर्ती का मतलब होता है दी गई संख्याओं में हम लोग एक जोड़ देंगे, एक इसमें जोड़ेंगे। तो चलिए इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो माइनस नौ सौ अठहत्तर को यदि हम एक जोड़ते हैं दोस्तों तो प्लस माइनस माइनस होता है, इसको घटाएंगे, नौ सौ अठहत्तर में से घटाएंगे, इसलिए नौ सौ अठहत्तर का चिन्ह माइनस हम लोग लगा लेते हैं। घटाने पे हमको मिलेगा नौ सात और सात, मानी यानी कि माइनस नौ सौ सतहत्तर, इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। दोस्तों क्योंकि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो एक क्वेश्चन आपको बोनस में दे रहा हूँ, जो कि उत्तरवर्ती और पूर्ववर्ती लगभग में सेम टाइप का होता है, तो ये ये भी आप समझ लें। यहाँ दोस्तों कहता है माइनस पाँच सौ का पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती का में हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग माइनस एक यानी कि एक घटा देते हैं। यहाँ पे जैसे लिखा है माइनस पाँच सौ, इसमें से एक हम लोग घटाएंगे दोस्तों, तो घटाने पे क्या होगा, माइनस माइनस होता है प्लस, यानी कि इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे और जो 500 का जो चिन्ह है, जो बड़ी संख्या का चिन्ह है उसको लगा देंगे। बड़ी संख्या का चिन्ह लगाना है दोस्तों, तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे, फिर जोड़ने पर हमको आ जाएगा 501, माइनस पाँच सौ एक। तो दोस्तों जो ऑप्शन नंबर सी आपका है माइनस पाँच सौ एक, यही ऑप्शन सही हो। तो दोस्तों ये आपका 10 नहीं 11 क्वेश्चन हो गया है। यदि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के दें, वो क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। और दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल Maths Masala को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद साथियों।